तो ये जो जील है इसमें नौ कोने थे थो नौ ग्रहों की तरह बड़ा सुभ था लेकिन जीवन के लिए आक्सीजन की अत्यनतावशक्ता होती है मचलियां भी आक्सीजन के बिना नहीं रह सकती तो इस जीलों में कालांतर में आक्सीजन की कमी हो गई थी तो ये बड़ा अच्छा सरकार ने रेंड़े लिया कि इसमें सबसे पहले आक्सीजन की आपूर्ति की जाए तो अगर आप देखेंगे तो उन तालिस जगहों से पानी के अंदर आक्सीजन जो है दी जा रही है तो साल भर से हमारा भी सुविद्याले जो है ये देख रहा था कि आक्सीजन आने से जो बाइलजिकल डाइवरसिटी है मचलिया ही नहीं जैसे कवक है अलगी जिसको आप बोलते हैं अगर अलगी नहीं होगी जो उनका भोज़ पदार्त है तो मचलियां क्या खाएंगे तो अब इस्थिती ऐसी आ गई है कि ये जील जो है उस इस्थिती में आ गई है जहां मचलियों का अनुपालन हो सके तो इसलिए आज पहली किस्त के रूप में 4000 मचलियां इसमें डाले गए है उनके 4000 मचलियों के बीज जिसको हम कहते हैं Fingerlings डाले गए उसमें जो है रोहु भी है कैतला भी है मसीर भी है और सिलवर कार्ब भी है तो इसपर हम अध्यन भी करेंगे कि ये कैसे जो है इसमें अपना जीवन यापन करती हैं कैसे ब्रिद्धी होती है और इन सारे से हमारे को विश्वास है कि आने वाले दिनों में इस जील की गुणवत्ता बढ़ जाएगी इस जील की उपयोगिता बढ़ जाएगी इस जील की उपादेता बढ़ जाएगी सबसे बड़ी बात यह है कि जो इन लेंड अंतस्तली मचली है हमें इस देश में इसका उत्पादन कई गुना बढ़ाना है जलसनरक्षण के लिए जल के सदुपयोग के लिए कहते हैं सुजलाम सुफलाम मलै सीतलाम अगर सवक्ष जल नहीं होगा तो सवक्ष बाय कहां से होगी और सवक्ष जल और सवक्ष बाय नहीं होगी तो कृशी में उत्पादन कहां से होगा तो हमें देश में मचलियों का उत्पादन अंतस्तली जो मचली है ताल, तलाय, जील जो है इसमें कई गुना बढ़ाना है और इस पर काम पूरे देश में तेजी से हो रहा है जब इसमें मछलियां आएंगी तो जो टूरिस्ट हैं उनको भी आकरसिते अपनी तरफ करेंगी और साथ ही साथ अब तो मछलियां इतने तरह की हो गएं कि जो रंगीन मछलियां हैं बहुत जगह जिसका लोग पालन पोश्टन करने लगे और जीवको पारजन का शाधन मात्र के रूप में भी है तो मुझे विश्वास है कि यह जितनी पाड़ियां आपको दिख रही हैं ज उस दिन में यहां रंगीन मछलियों का एक क्यूरियम भी जो है बन जाएगा जो आकरसित करेगा लोगों को